फ्रेंड्स, केले के छिलके का खाद हम सभी लोग बनाते हैं और अपने प्लांट्स में डालते रहते हैं, लेकिन आज मैं आपको एक अलग तरीके से केले के छिलके का खाद बनाऊंगी। इसमें एक ऐसी चीज़ मिलाने वाली हूं जिससे कि इस खाद की पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और प्लांट को कहीं ज़्यादा और बहुत तेज़ी से फ़ायदा पहुंचाएगी। तो बने रहें वीडियो में मेरे साथ और देखें किस तरह से इस फर्टिलाइज़र को बनाना है और इसका प्लांट पर कैसे यूज़ करना है। उसके पहले मैं आपको बता देती हूँ इस फर्टिलाइज़र के प्लांट्स के लिए क्या क्या फ़ायदे हैं और कौन कौन से प्लांट्स पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये जो मैं खाद बनाने वाली हूँ यह पोषक तत्वों से भरपूर है। इसमें nitrogen, potassium, phosphorus, calcium, magnesium, iron और साथ में बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स उपलब्ध हैं जो कि प्लांट की ग्रोथ के लिए ज़रूरी होते हैं, क्योंकि केले के छिलके में अच्छी मात्रा में potassium होता है और potassium प्लांट में फल और फूल लाने में बहुत मदद करता है। यदि प्लांट में potassium की कमी होती है तो प्लांट की ग्रोथ रुक जाती है, जड़ों का विकास नहीं होता है, पत्तियां पीली पड़ जाती हैं और प्लांट में फूल नहीं लगते हैं। यदि बड्स आती हैं तो फूल बनने से पहले ही वो गिर जाती हैं। तो प्लांट में अच्छी मात्रा में फूल पाने के लिए और उसकी अच्छी ग्रोथ के लिए आपको ये फर्टिलाइज़र देना होगा। ये homemadefertilizer है और ऑर्गेनिक है, इसलिए प्लांट में किसी तरह का साइड इफ़ेक्ट नहीं करता है, क्योंकि यदि आप केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ करते हैं तो वह प्लांट में कुछ समय बाद साइड इफ़ेक्ट दिखाने लगते हैं और प्लांट की सॉइल को ख़राब कर देते हैं। इसलिए यदि आप अपने प्लांट्स को लंबे समय तक फूलों से भरा रखना चाहते हैं या उसकी ग्रोथ को अच्छा रखना चाहते हैं तो आप इस तरह के जैविक फर्टिलाइज़र का यूज़ करें जो हमारे घर में ही उपलब्ध चीज़ों से बनाए जा सकते हैं। यदि बात करें कि ये फर्टिलाइज़र हम कौन कौन से पौधों में यूज़ कर सकते हैं तो ये सभी प्लांट्स पर यूज़फुल है। आप फूलों वाले, फलों वाले, सब्जियों वाले पौधों पर इसे दे सकते हैं। बस आपको इसकी क्वांटिटी का ध्यान रखना है और इसको बनाने का तरीका जानना ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्टिलाइज़र बनाना। फर्टिलाइज़र आप अपने प्लांट्स की संख्या के हिसाब से कम ज़्यादा बना सकते हैं। अभी मैं 3 छिलकों का इस्तेमाल कर रही हूँ फर्टिलाइज़र के लिए और मैंने ये फ्रेश केले के छिलके लिए हैं। आप सूखे हुए केले के छिलके का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। तो मैंने इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हमें एक खाली जार लेना है और इसमें इन टुकड़ों को डालना है। तो मैंने ये जार में टुकड़े डाल लिए हैं। इसके बाद इसमें एक चीज़ और मिलानी है, वो है ये गुड़। गुड़ डालने का मकसद यही है कि ये फर्टिलाइज़र की फर्मेंटेशन प्रोसेस को बढ़ाएगा, इसके साथ ही मिट्टी में गुड बैक्टीरिया को इंक्रीज़ करता है। यदि आप गुड़ का फर्टिलाइज़र अपने प्लांट पर यूज़ करते हैं तो मिट्टी उपजाऊ बनती है और हम जो भी फर्टिलाइज़र प्लांट में डालते हैं वो जड़ों द्वारा तेज़ी से अवशोषित हो जाता है और प्लांट में बहुत तेज़ी से फ़ायदा पहुंचाता है। तो गुड़ हमारे प्लांट के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन गुड़ को डालने का तरीका आना चाहिए। आप यूं ही गुड़ नहीं डाल सकते, नहीं तो प्लांट में फंगस या फिर चींटियों की या इंसेक्ट्स की प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं एक टुकड़ा गुड़ का ले रही हूँ। गुड़ आप जितना पुराना ले सकते हैं उतना अच्छा है। यदि आपके पास ख़राब गुड़ भी है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। जो काला गुड़ आता है वो प्लांट में ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाता है। तो मैंने काले गुड़ का इतना टुकड़ा पानी में घोल के रख लिया है, जिससे कि फर्टिलाइज़र बनना जल्दी शुरू हो जाए। तो इस तरह से आप घोल कर भी डाल सकते हैं या डायरेक्ट टुकड़े का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो मैं ये गुड़ का पानी ले रही हूँ, इसको आपको इसमें मिला देना है। अब यदि आपको डाउट होगा इसमें कि गुड़ से प्लांट में चींटियाँ तो नहीं लगेंगी या केला यूज़ कर रहे हैं वो भी हम फ्रेश केले का छिलका, तो क्या फंगस तो नहीं लग जाएगा? तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि यदि आप प्लांट में अच्छी तरह से फर्मेंट किया हुआ फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं तो ये समस्याएं कभी नहीं आएंगी। यदि आप फर्मेंटेशन प्रोसेस पूरी नहीं हो पा रही है और कच्चा फर्टिलाइज़र प्लांट में डालते हैं तो फिर फंगस लगने का डर रहता है या चींटियाँ हो जाती हैं। तो इसको आपको अच्छी तरह से फर्मेंट करना होगा। तो इसके लिए आपको 3 दिन के लिए ढककर रखना होगा। अच्छी तरह से ढक्कन से आप इसको एयर टाइट कर दें और बीच बीच में हर दिन एक बार इसकी गैस रिलीज़ करते रहें। तो मैं इसको रखती हूँ। 3 दिन बाद देखेंगे आप तो कुछ इस तरह से आपको फर्टिलाइज़र मिलेगा। पूरी तरह से फर्मेंट हो चुका है। केले के छिलके का और सारे फर्टिलाइज़र का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। अब इसको हम छान लेते हैं। छानने के बाद हमें इसको डाइल्यूट करना होगा। तो फ्रेंड्स, ये हमारा फर्टिलाइज़र है। अब आपको इसमें सादा पानी मिलाना है, डायरेक्ट प्लांट पर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। तो इसके लिए 1 भाग फर्टिलाइज़र, 10 भाग सादा पानी यूज़ करना है। इस तरह से ये हमारा फर्टिलाइज़र बिल्कुल तैयार है। अब आप इसे अपने किसी भी प्लांट की सॉइल में पॉट की साइज़ के हिसाब से डाल सकते हैं। महीने में एक बार इस फर्टिलाइज़र का यूज़ ज़रूर करें। आपके प्लांट में बहुत तेज़ी से ग्रोथ होगी और बहुत फूल आएंगे। Thank you.